गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल NIOS online hub में। तो दोस्तों, ये जो गुड न्यूज़ था वो मैंने कल ही आप लोग को प्रोवाइड कर दिया था। बहुत सारा अभ्यर्थियों या बहुत सारा शिक्षक साथियों का विश्वास नहीं हो रहा था, तो मैं आपको अभी बहुत सारे न्यूज़पेपर में भी आपको दिखाऊंगा। साथ में ये पटना से अपडेट आ रहा है और आपको प्रयागराज से भी अपडेट आ रहा है, जो कि मैं अभी दिखाऊंगा। कहाँ कहाँ से अपडेट आ रहा है, झारखंड से आ रहा है अपडेट, सारा पेपर को अभी मैं दिखाऊंगा एक एक करके। दोस्तों चैनल के साथ जुड़े रहे। आपने जो विश्वास दिखाया इस चैनल के साथ, सभी शिक्षकों ने काफ़ी प्यार दिया इस चैनल को। और दोस्तों मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, जैसे बिहार में भी शिक्षक भर्ती चल रहा है, उस तरह दोस्तों यूपी में भी जो है नब्बे हज़ार जो है शिक्षक भर्ती आने वाले। तो दोस्तों अपनी तैयारी को अब मजबूत दीजिए। अब आपको जो है सरकारी टीचर रोक बनने से कोई नहीं रोक सकता है, अगर आप टीटी क्वालिफाई कर जाते हैं तो। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप एनआईएस से डीएलईडी किए हैं तो आपको जो है तीन लेटर जो है आपके सामने रहना चाहिए। अगर कोई भी <clears throat> किसी भी तरह से आपको परेशानी होती है, जैसे कल एक लेटर जारी हुआ है और उससे पहले दो लेटर जारी हुआ है, अगर आप लोग चाहते हैं कि उसका एक सेपरेट वीडियो आप लोग के बीच में बना के लाऊं तो नीचे में आप comment कीजिएगा, मैं आप लोग आप लोग के लिए जो है हर एक अपडेट लाने के लिए तैयार हूं। दोस्तों यहाँ पर जो लेटेस्ट अपडेट आ रहा है देख पा रहे होंगे, आज का ये हिंदुस्तान का खबर है। इसमें लिखा हुआ है एनआईएस से डीएलईडी को सभी राज्यों में मान्यता। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे अभ्यर्थी अभी भी कंफ्यूज है, तो कंफ्यूज दोस्तों दूर कर लीजिए। और ये कोई पुराना न्यूज़ नहीं है, इसका मैं लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूँ, उसे चेकआउट आप कर सकते हैं। दोस्तों ये पटना से अपडेट आ रहा है, इसमें लिखा हुआ है राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद यानी एनसीटी ने राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षण संस्थान एनआईएस से डीएलईडी जो 18 माह का किए हैं। दोस्तों ये एक्चुअली में जो है 18 माह का कोर्स नहीं था, ये सरकार के पास समय नहीं था, उसीलिए 18 माह मंथ में कोर्स को किया गया था और इसका इक्विवेलेंट जो है दो साल का है। बहुत सारे यूट्यूब चैनल जो है गलत गलत जानकारी दे रहे हैं, कहते हैं कि 18 लाख जो है शिक्षक एनआईएस के माध्यम से डीएलईडी किए हैं। दोस्तों उसको खुद पता नहीं है कि एनआईएस के माध्यम से कितने डीएलईडी किए हैं। दोस्तों आपको बता दूं बिहार में जो है ढाई लाख सिर्फ प्राइवेट से किए थे टीचर, और पूरे देश में अगर बात किया जाए तो चौदह लाख के शिक्षक जो है प्रशिक्षण लिए थे, उसमें से एक लाख ऐसे ही छोड़ दिए थे बीच राह में, यानी कुल जो है तेरह लाख शिक्षक कंप्लीट कर पाए थे। और जहाँ तक कि दोस्तों बात है उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में जो है ये संख्या डेढ़ लाख के आसपास में है और पूरे देश में तेरह लाख समथिंग में ये प्रशिक्षण लिया गया है। बहुत सारे यूट्यूब जो है गलत गलत जानकारी देते हैं, अठारह माह लिख देते हैं, जबकि उसको ये पता नहीं कि अठारह मंथ मंथ का कोर्स नहीं था, ये अठारह मंथ में कराया गया था। सारी दोस्तों मेरे पास प्रूफ है, अगर लेना चाहते हैं तो आप जो है मेरे व्हाट्सअप नंबर या telegram ग्रुप में जुड़ जाइए, नीचे में डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, सारा अपडेट मैं देता रहता हूँ। तो दोस्तों खैर इसके बाद रहने दीजिए, यहाँ पर बात करेंगे जो अपडेट आ रहा है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि एडुकेशन यानी कोर्स को जो है पूरी तरह से वैलिड कर दिया गया है, देश भर में मान्यता करार दी। इस डिग्री को प्राप्त करने वाले सभी अभ्यर्थी बिहार के तर्ज पर, अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं बिहार के तर्ज पर देश की किसी भी राज्य में जो शिक्षक नियुक्ति के लिए योग्य होंगे तथा आवेदन कर सकेंगे। एनसीटी ने उप सचिव टी प्रीतम सिंह ने सभी राज्यों को सचिव को जो है इस पर पत्र लिख दिया है और इसमें आगे कहना है कि राहत एनसीटी ने 18 माह के डीएलएड कोर्स को मान्यता दी है और अभ्यर्थी किसी भी राज्य में शिक्षक भर्ती के लिए नियुक्ति में योग्य होंगे। दोस्तों अगर आपका अभी संशय बना हुआ है, बहुत सारा अभ्यर्थियों का कल comment आ रहा था कि सर हम रीड भर सकते हैं कि नहीं, तो दोस्तों आपका वीडियो आप लोग पूरा देखते ही नहीं, पूरा वॉच करते ही नहीं कि क्या चीज़ मैं बोल रहा हूँ या क्या चीज़ आपके लिए है। तो यहाँ पर देख सकते हैं अभ्यर्थी किसी भी अब राज्य में शिक्षक नियुक्ति के लिए योग्य होंगे। अब आपको जो है सरकारी टीचर बनने से कोई नहीं रोक सकता है, आप में अगर कैबिलिटी है तो। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है कि ये इसमें जो है पत्र कल ही जारी कर दिया गया है और आप लोग के लिए जो है मैं एक स्पेशल वीडियो ले लेकर आ रहा हूँ जो कि NIOS DELED है। बहुत सारा जो है तीन लेटर आपको साथ में रखना है, उसका मैं कैसे डाउनलोड करेंगे और क्या है वो तीन लेटर मैं आपको बहुत जल्द वीडियो के माध्यम से लेकर आ रहा हूँ। आप लोग चाहते हैं कि उसका वीडियो आप लोग को चाहिए तो नीचे में comment करिए और वीडियो को हर एक ग्रुप में शेयर कीजिए। यहाँ पर लिखा है कि लिख कर स्पष्ट कर दिया है कि दरअसल उत्तराखंड के NIOS DELED TT association ने एनसीटी से गुहार लगाई थी, बिहार की तर्ज पर सब उन्हें भी अपनी राज्य की नई नियुक्ति में आवेदन का मौका दिया जाए। तो दोस्तों अब आपके मन में किसी तरह का संशय नहीं रहना चाहिए। दोस्तों जैसा कि आपके स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, ये जो है प्रयागराज से अपडेट आ रहा है, यानी उत्तर प्रदेश से अपडेट आ रहा है, देख सकते हैं यहाँ पर। तो ये दैनिक जागरण डॉट कॉम के माध्यम से अपडेट आ रहा है, ये लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूँ। लिखा है यूपी शिक्षक भर्ती में डेढ़ लाख से अधिक अभ्यर्थियों को जो है राहत, परीक्षा में एनआईएस से डीएलएडी कोर्स करने वाले यानी NIOS के माध्यम से जो अभ्यर्थी कर रहे हैं तो उसको जो है अब शिक्षक भर्ती लिखित में शामिल हो सकेंगे। उत्तर प्रदेश में बेसिक शिक्षा परिषद की प्राथमिक विद्यालय में शिक्षक भर्ती की लिखित परीक्षा में अभी तक NIOS DElEd करने वाले अभ्यर्थियों को मौका नहीं मिला था। जैसा कि दोस्तों आपको पता है 2019 में जिस तरह जो है बैठने तो दिया गया लेकिन वहाँ मान्यता नहीं दिया गया। बहुत सारा अभ्यर्थियों का कॉल आ रहा था। इस परीक्षा में सिर्फ उन शिक्षा मित्रों को मौका दिया गया था जिन्होंने पत्राचार के माध्यम से डीएलएड किया था। यहाँ पर आगे देख सकते हैं यहाँ पर, और ये दोस्तों करंट अपडेट है, लखनऊ से अपडेट आ रहा है। यहाँ पर देख पा रहे होंगे लिखा हुआ है राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय संस्थान यानी NIOS से डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन का कोर्स करने वाले यहाँ पर डेढ़ लाख से अधिक अभ्यर्थियों के लिए खुशखबरी है। अब वे प्राथमिक स्कूल के शिक्षक की लिखित परीक्षा में शामिल हो सकेंगे। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद यानी एनसीटी ने इस कोर्स को भी शिक्षक बनने के लिए मान्य किया है। बशर्ते हुए केंद्र और राज्य सरकार शिक्षक पात्रता टीटी क्वाली। दोस्तों मैंने अभी आपके सामने ये बात जिक्र किया कि अगर आप केंद्र के यानी सीटेट या आपके राज्य में जो शिक्षक पात्रता आयोजित होती है उसमें अगर आप क्वालिफाई कर जाते हैं तो आप जो है ज़रूर ले पाएंगे। आगे कहना है कि एनसीटी ने सभी मुख्य सचिव को जो है पत्र लिख दिया है और आगे कहना है कि उत्तर प्रदेश में बेसिक शिक्षा परिषद की प्राथमिक विद्यालय की शिक्षक भर्ती की लिखित परीक्षा अभी तक NIOS से डीएलएड करने का मौका नहीं मिला था। इस परीक्षा में सिर्फ उन शिक्षा मित्रों को मौका दिया गया था जिन्होंने पत्राचार के माध्यम से डीएलएड किया था। इस इसकी वजह एनसीटी की ही नियमावली रही। इस आधार पर बिहार सरकार ने भी कुछ अभ्यर्थियों का आवेदन जो है निरस्त कर दिया था। वे पटना हाईकोर्ट पहुंचे थे। कोर्ट ने अपने पक्ष में फैसला सुनाया। अब एनसीटी ने उस उप सचिव टी प्रीतम ने जो है लेकर 6 जनवरी को देश के सभी मुख्य सचिवों को जो है पत्र लिख दिया है। आगे कहना है कि प्रदेश में 1.51 लाख अभ्यर्थी यानी जो शिक्षक NIOS के माध्यम से डीएलएड किए हैं, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय संस्थान प्रयागराज के पूर्व राज समय चिंतामणि सिंह ने बताया कि कोर्स के लिए प्रदेश में 1.71 लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था, जिन्होंने 1.5 लाख अभ्यर्थी शामिल हुए थे। इस सभी प्रमाण पत्र आवेदन दिए जा चुके हैं, सिर्फ उनके प्रकरण लंबित होने से अर्हता पूरी कर रही है। 2018-2019 टीटी से हुए थे बाहर। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने आपको पहले ही जानकारी दी। परीक्षा नियामक प्राधिकार सचिव अनिल भूषण चतुर्भुजी ने चतुर्वेदी ने उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता 2018-19 में NIOS से डीएलएड करने वाले को बाहर कर दिया था। दो हज़ार अठारह में कुछ अभ्यर्थी पास हो गए थे, लेकिन उनके प्रमाण पत्र जारी नहीं किया गया, जब दो, जबकि 2019 में से अभ्यर्थियों को शामिल नहीं किया गया। आगे कहना है, बढ़ेगी प्रतिस्पर्धा, इस बार मौके पर संदेश। एनआईएस का डीएलएड कोर्स मान्य होने से यूपीटीटी एवं शिक्षक भर्ती में अब प्रतिस्पर्धा बढ़ेगी, क्योंकि पहले ही बीएड को मान्य करने में बड़ी संख्या की प्रतियोगी दोनों परीक्षा दे रहे हैं। साथ ही इस बार यूपीटीटी का शासन आदेश जारी होने वाला है। अब इसमें इन अभ्यर्थियों को मौका मिलेगा या नहीं स्पष्ट नहीं है। तो दोस्तों ये जो है स्पष्ट नहीं है, क्यों नहीं है, पूरी तरह आप जो है वैलिड है दोस्तों। आप, आपको मैं और न्यूज़ से अवगत करा रहा हूँ। दोस्तों जैसा कि आपके स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, ये पटना का आज का जो है प्रभात खबर का दैनिक अखबार है और इसमें देख सकते हैं शुक्रवार, इसमें लिखा हुआ है कि N S D El Ed course वैधता पूरे देश में मान एनसीटी। राष्ट्रीय अध्यापक परिषद यानी एनसीटी ने जो है बिहार सहित सभी राज्यों को मुख्य सचिव को आधिकारिक पत्र साफ लिख दिया है, यानी लिख दिया है। कल ही मैंने आपको इसके बारे में बताया था। आगे कहना है एनआईएस का ओएलडी मोड में किया गया डीएलएड कोर्स पूरे देश में मान्य है। शिक्षक से जुड़ी नई नियुक्ति इससे मामला डीएलएड भारतीय सामान्य जो है परिषद में पत्र साफ कर दिया है। इस संदर्भ में पटना हाईकोर्ट के आदेश को वह पूरी तरह स्वीकार करता। पटना हाईकोर्ट 2000 यानी दो ये जो फैसला सुनाया गया था 21 जनवरी एनआईएस डीएलएड डिग्री देने ते नियोजन पात्र माना, इसे जो है पात्र माना था। आगे कहना है कि परिषद की उप सचिव टी प्रीतम के नाम जो है पत्र जारी कहा गया है। इसमें भारतीय अन्य डिग्री को वह मान कर दिया है और टीटी एवं सामान्य डीएलएड के मान जो है यानी जो अदर डीएलएड हैं उसके तरह जो है ये मान कर दिया गया है। तो दोस्तों ये कहीं ना कहीं अभ्यर्थी जो है अब अपनी जो डीएलएड किए हैं, अब आप जो है टीटी क्वालिफाई कीजिए और सरकारी शिक्षक बनिए। अब आपको सरकारी टीचर बनने से कोई नहीं रोक सकता है दोस्तों। आप अगर टीटी क्वालिफाई कर जाते हैं या अपने राज्य में जो टेट आने वाली है तो किसी तरह का आप दुविधा नहीं रहनी चाहिए, जैसे अभी रीड चल रहा है। तो दोस्तों इसी तरह अपडेट पाने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिए। जो भी अपडेट आता है आप, आपको इस चैनल के माध्यम से दी जाती है। फिलहाल के मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए।